Welcome to Sankalp classes.
नमस्कार दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे ब्रुनर का खोज अधिगम सिद्धांत। तो ये जो ब्रूनर थे ये भी संज्ञानवादी थे और इन्होंने खोज अधिगम सिद्धांत दिया था ब्रूनर ने। इन्होंने होता क्या है कि दो प्रश्नों का उत्तर ढूंढने में बहुत अधिक रुचि दिखाई थी। दो प्रश्नों का उत्तर ढूंढने में बहुत अधिक रुचि दिखाई थी। वो दो कौन से प्रश्न थे? पहला प्रश्न तो ये था कि शिशु किस ढंग से अपनी अनुभूतियों को मानसिक रूप से बताते हैं। अनुभूति कहते हैं एक्सपीरियंस को। शिशु किस ढंग से अपनी अनुभूतियों को मानसिक रूप से बताते हैं, यानी कि जो शिशु के एक्सपीरियंस होते हैं वो मानसिक रूप से किस प्रकार बताते हैं। पहला क्वेश्चन तो उनका ये था और इसी का उत्तर उन्होंने ढूंढा था। दूसरा क्वेश्चन ये था, शैशव अवस्था तथा बाल्यावस्था में बालकों का मानसिक चिंतन कैसे होता है। ये दो प्रश्न थे और इन्हीं दोनों प्रश्नों के उत्तर ढूंढने में उन्होंने रुचि दिखाई थी। ब्रूनर ने, ये संज्ञानवादी थे, तो इन्होंने जब उत्तर तलाश लिए तो इन्होंने बताया शिशु अपनी अनुभूतियों को, अपने एक्सपीरियंस को मानसिक रूप से तीन तरीके से बताते हैं। तो इन्होंने तीन तरीके बताए थे कि जो शिशु होता है अपने एक्सपीरियंस को तीन प्रकार से बताता है, तीन तरीके से बताता है। पहला तरीका क्या था? पहला तरीका था सक्रियता, एक्टिवनेस। सक्रियता, एक्टिवनेस, ये होती है जन्म से अठारह महीने तक। ये होती है जन्म से अठारह महीने तक। होता क्या है इसमें, शिशु जो होता है अपनी अनुभूतियों को क्रिया के द्वारा व्यक्त करता है, एक्शन के द्वारा व्यक्त करता है, क्रिया के द्वारा व्यक्त करता है। सक्रियता का मतलब होता है, एक्टिवनेस का मतलब होता है शिशु अपने एक्सपीरियंस को, अपनी अनुभूतियों को क्रिया के द्वारा व्यक्त करता है। कैसे करता है, मैं अभी आपको एक उदाहरण बताता हूँ। जैसे आप बच्चे के सामने दूध की बोतल लेके आओगे तो वो तुरंत क्या करेगा, अपना मुंह चलाएगा, अपने जो है हाथ पैर पटकना शुरू कर देता है। तो वो क्या कर रहा है, यानी कि अपने एक्सपीरियंस को, अपनी अनुभूतियों को क्रिया के द्वारा बता रहा है। जैसे ही बच्चे को दूध की बोतल दिखाई तो तुरंत अपना मुंह चलाएगा, हाथ पैर पटकेगा, तो वो एक्शन कर रहा है, क्रिया कर रहा है, नहीं कर रहा। तो यही क्वेश्चन एक बार टेट में आया था कि शिशु अपनी अनुभूतियों को क्रिया के द्वारा व्यक्त करता है, ये कौन सी विधि है? तो दोस्तों ये विधि है सक्रियता विधि। ठीक है, आपकी बात समझ में आ गई होगी जहाँ तक मैं समझता हूँ। तो इसका मतलब क्या होता है कि शिशु जो है दूध पीने की इच्छा अभिव्यक्त कर रहा है। ठीक है, तो दूसरी थी दृश्य प्रतिमा विधि, Iconic mode. ये होता है डेढ़ वर्ष से दो वर्ष तक होता है। इसमें क्या होता है, शिशु जो होता है अपने मन में कुछ दृश्य प्रतिमाएं बना लेता है और अपनी अनुभूतियों को अभिव्यक्त करता है। कैसे? देखिए, शिशु के सामने कोई भी खिलौने हो, मतलब ऐसा होता है जब डेढ़ से दो साल तक का शिशु होता है, उसने जो भी मतलब अपने मन में मतलब कि इमेज बना ली है, जो भी उसने दृश्य बना लिया है, तो वो सीधा अभिव्यक्त करता है अपनी अनुभूतियों को कि मुझे यही चाहिए, मुझे यही खिलौना चाहिए। तो इसमें वो अपनी दृश्य प्रतिमा को अपने मन में मतलब बैठाकर अपनी अनुभूतियों को वो अभिव्यक्त करता है। तो ये दोनों आपको समझ में आ गए होंगे। तीसरा है दोस्तों सांकेतिक विधि, symbolic mode. ये आता है सीधा सात वर्ष में, सीधा सात वर्ष में आता है ये। ठीक है, तो इसका क्या मतलब होता है, सांकेतिक विधि का मतलब होता है इसमें जो है जो बालक होता है वो अपनी अनुभूतियों को, अनुभूति का मतलब एक्सपीरियंस को भाषा के व्यवहार के द्वारा अभिव्यक्त करता है। जब सात साल का बच्चा हो गया तो समझ सकते हो कि खूब बोल रहा है, चाल रहा है, तो भाषा के द्वारा ही तो बताएगा सारी चीज़ों को, सारी बातों को। तो वो जो है अपनी अनुभूतियों को भाषा के व्यवहार के द्वारा अभिव्यक्त करता है। तो ब्रूनर के दो ये क्वेश्चन थे और उन्होंने इन दो क्वेश्चन के तीन तरीके ये बताए थे। और इनका जो ये इन्होंने जो ये प्रयोग, इनका जो सिद्धांत था, जो ये सिद्धांत दिया था खोज अधिगम सिद्धांत, ये पाँच से सात वर्ष तक के बच्चों पर था, पाँच से सात वर्ष तक के बच्चों पर था। ये भी थोड़ा ध्यान कर लेना। तो इन्होंने क्या काम किया था, इन्होंने जो है एक तीन गुणा तीन, तीन गुणा तीन नौ, नौ मतलब तीन गुणा तीन नौ गिलासों की एक मैट्रिक्स बनाई थी। यानी कि जो पतले पतले किनारों वाले गिलास थे, पतले जो किनारे होते हैं ना जिन गिलासों के, वो लंबाई में नीचे से ऊपर की ओर बढ़ते हैं, नीचे से ऊपर की ओर बढ़ते हैं। ठीक है, तो उनको तो इन्होंने बाईं ओर रखा था। उसके बाद में इन्होंने क्या काम किया था, जो पड़े किना पड़े किनारे वाले गिलास थे, जो पड़े किनारे वाले गिलास होते हैं वो बाईं ओर से दाईं ओर चौड़ाई में अधिक बढ़ते हैं, आप जानते हो इस चीज़ को तो ठीक है। तो पतले किनारों वाले गिलास लंबाई में नीचे से ऊपर की ओर बढ़ते हैं, वो बहुत लंबे गिलास होते हैं, ठीक है। और जो पड़े किनारों वाले गिलास होते हैं वो बाईं से दाईं ओर चौड़ाई में अधिक बढ़ते हैं। तो इन्होंने तीन गुना तीन गिलासों की एक मैट्रिक्स बनाई थी और इन्होंने क्या काम किया था, ये अपना जो भी इन्होंने प्रयोग किया था पाँच से सात साल तक के बच्चों पर किया था। तो इन्होंने क्या काम किया, पहले इन्होंने बच्चों को मैट्रिक्स दिखाई, ये मैट्रिक्स दिखाने के बाद में इसको इन्होंने बिखेर दिया। बिखेरने के बाद में इन्होंने बच्चों से उस मैट्रिक्स को दोबारा से अरेंज करने को कहा। तो होता क्या है कि उसमें सभी बच्चे सफल हो गए, पाँच से सात साल तक के सभी बच्चे सफल हो गए। इन्होंने फिर क्या काम किया था, इन्होंने जो है जो दाईं ओर के जो दाईं ओर के गिलास थे उनको बाईं ओर, यानी कि जो चौड़ाई में अधिक थे, और जो बाईं ओर के लंबे गिलास थे उनको बाईं ओर के गिलास को दाईं ओर और दाईं ओर के गिलास को बाईं ओर रख दिया, ठीक है। रखने के बाद में क्या होता है, इन्होंने फिर क्या काम किया, उसको मतलब बिखेर दिया। तो क्या किया उन्होंने, फिर बच्चों से बोले कि भाई ऐसा करो, अब आप ये जो दाईं ओर के गिलास हैं बाईं ओर रखने हैं और बाईं ओर के गिलास आपको दाईं ओर रखने हैं, यानी कि आपको पक्षांतर करना है, आपको ट्रांसपोज करना है, ठीक है। दूसरी स्थिति में इन्होंने क्या काम किया, बच्चों से कहा ट्रांसपोज करने के लिए, पक्षांतर करने के लिए, यानी कि दाईं ओर के गिलास बाईं ओर रखने, बाईं ओर के दाईं ओर रखने। तो होता क्या है, उसमें पाँच साल के जो बच्चे थे, ठीक है, पाँच साल के सभी बच्चे उसमें फेल हो गए। कारण क्या है, कारण ये था वो दृश्य प्रतिमा विधि का यूज कर रहे थे, दृश्य प्रतिमा विधि को अपना रहे थे, क्योंकि वो दो साल तक के थे, ठीक है। अच्छा, अब ट्रांसपोज करने के लिए ट्रांसपोज करने के लिए बच्चे के अंदर सांकेतिक विधि का होना बहुत जरूरी है, पक्षांतर करने के लिए, और पक्षांतर विधि आती है सात साल में। तो इसलिए ये जो पाँच साल के बच्चे थे ये हो गए फेल, क्योंकि जो है सांकेतिक विधि तो सात वर्ष में आती है और ये तो उससे पहले ही थे, तो ये फेल हो गए क्योंकि ये पक्षांतर नहीं कर पाए। छः साल के कुछ बच्चे सफल हो गए क्योंकि उनमें भाषा के द्वारा अभिव्यक्त करने की कुछ क्षमता विकसित हो गई थी। तो छः साल के कुछ बच्चे सफल हो गए, परंतु सात साल के सभी बच्चे ट्रांसपोज करने में सफल हो गए। कारण क्या था? क्योंकि सात साल में सांकेतिक विधि आ जाती है, यानी कि symbolic mode आ जाता है और ट्रांसपोज करने के लिए यह आवश्यक होता है। तो इन्होंने बच्चों के मन में एक शाब्दिक नियम बन गया था कि भाई पतले किनारों जो मतलब कि लंबे गिलास हैं उनको एक तरफ रखना है और जो चौड़े गिलास हैं उनको दूसरी तरफ रखना है। तो ये शाब्दिक नियम पाँच साल के बच्चों में नहीं बना, छः साल के कुछ बच्चों में बना, सात साल के सभी बच्चों में बना। तो उन्होंने बाद में एक बात कही थी कि देखो बच्चे के संज्ञानात्मक विकास में सबसे पहले दृश्य प्रतिमा विधि विकसित होती है, ठीक है, और उसके बाद में सांकेतिक विधि विकसित होती है। तो दोस्तों यहाँ आपको ध्यान रखने की बात है, देखो जैसे ये क्वेश्चन ही टेट में पूछ लिया था आपसे कि शिशु क्रिया के द्वारा अपनी अनुभूतियों को अभिव्यक्त कर रहा है, तो ये कौन सी विधि है? सक्रियता विधि है। मैं बार बार आपसे एक ही बात कह रहा हूँ कि आप पूरी कहानी पढ़िए, तभी आप देखिए थोड़ा सफल हो पाओगे। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट्स ज़रूर दें ताकि मैं और भी कुछ अच्छा कर सकूं। और दोस्तों घंटी को ज़रूर दबाएं। तो बहुत बहुत धन्यवाद।